आज शुरू करेंगे हम networking का कमांड से रिलेटेड टॉपिक, जिसमें सबसे पहले मैं आपको CMD में जो पिंग कमांड यूज़ होता है, जो IP config command use होता है, उसको प्रैक्टिकली कैसे यूज करना है और क्यों यूज़ करना है वो बताऊंगा। उसके बाद में हम SADP tool के बारे में सीखेंगे। यहाँ पर SADP tool basically क्या होता है कि जो हिकविजन के प्रोडक्ट्स होते हैं उनके IP addresses को सर्च करना, IP को मॉडिफाई करना, उसके लिए यूज़ होता है। ठीक है, तो कमांड्स बताएंगे, फिर SADP tool बताएंगे, फिर सबनेटिंग बताएंगे। सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ होती है सबनेटिंग। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है सबनेट मास्क। ठीक है, सबनेटिंग बेसिकली क्या होता है ना, ये एक मैथमेटिक्स है। इसको समझने से आप IP का रेंज बना सकते हैं, क्रिएट कर सकते हैं। IP की रेंज इसमें बेसिकली हमें पता क्या चलता है सबनेटिंग में कि हमारा जो नेटवर्क है वो कौन से क्लास का है। जैसे ए क्लास है, बी क्लास है, सी क्लास है। साथ ही साथ हम लोग क्लास को फाइंड आउट करने के साथ साथ में उसको बना सकते हैं, क्लास को चेंज कर सकते हैं। जैसे अभी आपको सी से बी क्लास बनाना है, मतलब सी क्लास से बी क्लास पे शिफ्ट होना है, तो सबनेटिंग की जानकारी होनी चाहिए। और बी क्लास से ए क्लास पे शिफ्ट होना है तभी भी आपको सबनेटिंग की जानकारी होनी चाहिए। अब ये क्लास क्या है भाई, A B C, basically class क्या है, नेटवर्क को क्लास में रखा हुआ है, जिनको बहुत मतलब मीडियम नेटवर्क एक बनाना है। जैसे जो भी राउटर्स आप खरीदते हैं, जो भी कोई राउटर आते हैं, बेसिकली वो राउटर सारे बाय डिफॉल्ट सी क्लास पे होते हैं। किस पे होते हैं? सी क्लास पे, जिसमें आपको 253 IP मिलते हैं, मतलब 253 डिवाइसेस ही आप कनेक्ट कर पाएंगे, इससे ज़्यादा नहीं कर पाएंगे। लेकिन अगर कोई कंपनी में मान लीजिए एक बहुत बड़ा कंपनी है, इंडस्ट्री है, इंडस्ट्रियल साइट है, वहाँ पर अगर आपको 400-500 कैमरे लगाने, हज़ार हज़ार कैमरे लगाने हैं, तो फिर आप सी क्लास से नहीं कर पाएंगे। क्यों नहीं कर पाएंगे? क्योंकि उसमें से कितने आईपी निकलते हैं? 253 आईपी ही निकलते हैं यूजेबल। वैसे 255 का रेंज होता है, बट वन नंबर गेटवे के तौर पे यूज हो गया, वो हम और दोबारा यूज नहीं कर सकते। 255 ब्रॉडकास्ट नंबर होता है, वो भी हम दोबारा यूज नहीं कर सकते। तो बचे कितने? 255 में से 2 माइनस हुआ तो कितना बचा? अब ये बेसिक मैथ्स को सबको आना चाहिए। अभी आप कोई पूछेगा कि सर 255 में से 2 अगर माइनस करूँ तो कितना बचेगा, अगर उतना भी किसी को नहीं मालूम है तो फिर भैया कुछ नहीं हो सकता। ठीक है, उतना तो कम से कम नॉलेज होना चाहिए। अभी 254 बोल रहे हो आप, 253 ही आईपी निकलेंगे ना उसमें से। Got it? 253 IP निकलने का मतलब है 253 डिवाइस कनेक्ट होगा। लेकिन बात क्या हो रही है, कहीं अगर 400 आईपी कैमरे का प्रोजेक्ट मिला कि भाई 400 कैमरे हमें लगाने हैं पूरे इंडस्ट्री में, बहुत बड़ा प्लांट होता है इंडस्ट्री में। अगर आप गुजरात, वलसाड़ वहां जाओगे ना, अहमदाबाद साइड में बहुत बड़े बड़े केमिकल प्लांट्स है, ठीक है, पेट्रोलियम प्लांट्स है, तो वहां पे अगर आप बात करोगे मेरे को 20-25 आईपी कैमरे लगाने ना, भैया क्या ये मजाक करने आए हो क्या? 20-25 आईपी कैमरे की अगर लेवल है तो हमारे यहाँ पे कोटेशन ही मत दीजिए, हमारा यहाँ पे 400-500 कैमरे का पूरा प्रोजेक्ट निकलता है, ठीक है। बहुत नॉर्मल बात हो गई है। देखिए CCTV लाइन में बहुत बड़ी बड़ी जो कंपनियां हैं वो सालाना करोड़ों का टर्नओवर बनाती है, करोड़ों का टर्नओवर करती है। जैसे कोई कंपनी 100 करोड़ का टर्नओवर कर रही है, कोई 200 करोड़, कोई 500 करोड़, टेंडर निकलते हैं सबके बड़े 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 बड़े। उन लोग इंजीनियर्स हायर करते हैं, ठीक है, खुद कंपनी के मालिक थोड़ी करेगा जाकर काम, उन लोग इंजीनियर हायर करते हैं। और इंजीनियर कौन है? आप लोग हैं इंजीनियर, और कौन है इंजीनियर? और कोई थोड़ी होता है भाई, आप लोग ही तो हैं इंजीनियर। आप ही लोग साइट पे जाते हो, आप ही लोग काम करते हो, आप ही लोगों के वजह से कंपनी का जो ओनर है, मालिक है, वो करोड़ों रुपए का प्रॉफिट जनरेट करता है, ठीक है। और हमारे जैसे लोग ट्रेनिंग देते हैं, सिखाते हैं, ठीक है, ट्रेनिंग देते हैं। तो सही ट्रेनिंग होने से यही फायदा होता है कि आपके अंदर आप किसी भी लेवल का काम कर पाएंगे। बात यह है। अभी तक आपने सीखा था एनालॉग कैमरा कैसे इंस्टॉल करना है पूरा कंप्लीट, उसके बाद आपने सीखा किस तरीके से उसको ऑनलाइन करना है, उसके बाद अभी आप आ रहे हो networking पे, networking के क्लास पे। networking के क्लास में यही सारी चीज़ सीखेंगे। जैसे बड़ा नेटवर्क की बात कर रहे थे, मोर देन 400 500 कैमरा, जब वहाँ पे सी क्लास की जरूरत नहीं, फिर बी क्लास पे शिफ्टिंग करनी पड़ेगी। क्लास शिफ्टिंग एक प्रॉपर मैथमेटिक्स होता है, उसको सही से इंप्लीमेंट करना होता है, अदरवाइज कंपनी का पूरा नेटवर्क फेल हो जाएगा। अंधाधुंध कैसे भी अगर आप networking करेंगे, किसी भी तरीके से काम करेंगे तो नेटवर्क फेल हो जाएगा। हमारे साथ जुड़ने के लिए तुरंत इंस्टॉल करें GLM institute app. Application का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तुरंत इंस्टॉल करें और सारे वीडियो देखें एक सिस्टमैटिक तरीके से। Alright, continue. तो कैसा होता है ना कि एक प्रॉपर आपको क्लास चेंज करने आना चाहिए और एक रेंज डिफाइन करने आना चाहिए, ठीक है। रेंज डिफाइन करने का टॉपिक इतने आसानी से नहीं समझेगा, उसको मैं बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करके समझाऊंगा बोर्ड पर और बाद में उसका हम प्रैक्टिकल लेंगे, ठीक है। चलिए, इसको ये मैंने ऊपर ऊपर बताया कवर पेज, जैसे इंडेक्स होती है बुक की, एक कवर बताया कि आज के क्लास में इतने टॉपिक्स कम से कम हम कवर करने वाले हैं। Alright, let's start. देखिए, सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा पिंग टेस्टिंग कैसे प्रैक्टिकली यूज़ करते हैं। networking में काफ़ी ज़्यादा बार बार यूज़ होने वाला ये टूल होगा पिंग। देखिए, ये हमारा एक पैटर्न है एक networking का। जैसे अगर कोई भी बड़ी IT company होगी, IT company, ठीक है, तो उस कंपनी के पास में पहले से ही कुछ ना कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर होगा। जैसे मान लीजिए अहमदाबाद में आप गए और बहुत बड़ी एक कोई मेडिसिन मैन्युफैक्चरिंग कंपनी थी, उस साइड वैसे भी काफ़ी है, पेट्रोलियम कंपनी है, तो क्या उनके पास स्विच नहीं होगे, राउटर नहीं होगे, बाय डिफॉल्ट केबलिंग नहीं होगा किया हुआ, सब कुछ किया हुआ रहेगा। अब आपको क्या करना है, दो कंडीशन है। एक तो ऐसा कोई कंपनी है जो नया स्टार्ट हुआ है, उनके पास कुछ भी नहीं है, इंफ्रास्ट्रक्चर बेस कुछ नहीं है मशीनों का, वहां पे आपको स्विच भी देना है, राउटर भी देना है, आपको Cat6 cabling भी करनी है, ऑप्टिकल फाइबर केबलिंग भी करना है, ये एक दूसरा कंडीशन है। और पहला कंडीशन है कि उस कंपनी के पास कुछ मटेरियल ऑलरेडी था। हम बारी बारी से दोनों कंडीशंस पे बात करेंगे, ठीक है। पहली कंडीशन, उस IT company के पास पहले से राउटर लगा हुआ था, राउटर मैं बता दूं जानकारी के लिए, एक फायरवॉल नाम का एक डिवाइस आता है, फायरवॉल, ठीक है। तो ज़्यादातर कंपनियां फायरवॉल ही यूज़ करती हैं, ठीक है। वो राउटर लगभग आप समझिए राउटर जैसा ही है। बेसिकली उसमें क्या होता है, थोड़ा सा एडवांस सिक्योरिटी लेयर होता है और मल्टी ISP के वायर्स आप कनेक्ट कर सकते हैं। जैसे अभी आपके राउटर में एक ही इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर की लाइन लगाने की फैसिलिटी है, बराबर। जैसे आपने लगा दिया खाली यहाँ पर BSNL का नेट और वो बंद हो गया, तो जो फायरवॉल नाम का एक डिवाइस होता है राउटर की तरह जो मैं बात कर रहा हूँ, तो उसमें आप 2 लाइन 3 लाइन जितने भी कैपेसिटी का है वो लगा सकते हैं। जैसे डबल लाइन लियो तो एक लाइन फेल हो गई तो दूसरे लाइन से वो नेट ले लेगा, वैसा है। तो बोलने का मतलब क्या है कि कंपनी के पास एक डिवाइस होगा, राउटर फायरवॉल, ठीक है, राउटर या फायरवॉल जो भी है, और उसके बाद एक नेटवर्क स्विच होगा। बड़े नेटवर्क स्विच वहाँ पे यूज़ हो गए, नेटवर्क स्विच। यहाँ पर जो मैंने आपको नेटवर्क स्विच दिखाए थे वो सब छोटे थे, कोई 4 पोर्ट का था, कोई 8 पोर्ट का है, कोई 16 पोर्ट का है, कोई यहाँ पर 4+2 6 पोर्ट का है, ठीक है। जितने पोर्ट की ज़रूरत है उसकी अकॉर्डिंगली ही आपको नेटवर्क स्विच लेना है। पहले से ये था मान लीजिए कंपनी के पास, ठीक है। मैं यहाँ पे बेसिकली IP camera का एक प्रोजेक्ट आपको बाद में ड्रॉ करके दिखाऊंगा। आज के क्लास में पहले हम लोग शुरू करेंगे ये दो टॉपिक से, पिंग और IP config से, नेटवर्क स्विच। तो राउटर, ये ऐसा राउटर है, ठीक है, ये राउटर है, और यहाँ से जैसे ये वैन की कनेक्शन आई, फिर यहाँ से LAN 1, LAN 2, LAN 3, LAN 4, ठीक है। छोटा प्रोजेक्ट लेते हैं दो सिस्टम का। देखिए कॉन्सेप्ट सेम रहेगा, ठीक है। जब गणित में आप ये समझ जाते हैं कि 2 और 2 4 होते हैं, ठीक है, और बेसिक मैथ्स अगर आप समझ जाते हैं कि अगर मैं 50 को मल्टीप्लाई करूंगा 10 से तो ऑब्वियसली कितना होगा, 500 होगा। बेसिक मैथ्स अगर कोई चीज़ का आप समझ जाते हैं तो फिर कोई भी एडवांस लेवल का काम करना आपके लिए बहुत ही आसान हो जाता है। नियम जो प्रिंसिपल है, जो नियम है, सूत्र जो बोलते हैं ना मैथमेटिक्स में, क्या बोलते हैं, सूत्र, नियम, फॉर्मूलाज। मैंने आपको डेटा के भी काफ़ी सारे फॉर्मूला दिए, कन्वर्शन फॉर्मूलाज वगैरह। एक छोटे से फॉर्मूले में कोई भी बड़ा वैल्यू डाल के कोई भी बड़ा आउटपुट आप निकाल सकते हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। फॉर्मूला सबके लिए सेम होगा। ऑलराइट, तो अभी बात क्या हो रही है कि राउटर है, फिर इस राउटर से हमें क्या लगाना होता है नेटवर्क को एक्सपांड करने के लिए, क्या लगाते हैं, NS मतलब नेटवर्क स्विच लगाते हैं। ये वायर यहाँ पे लग गई और 1 2 3 4 5, मान लीजिए 4 + 2 का ये स्विच है हमारे पास, 1 2 3 4 5 6, ठीक है, तो और 5 पोर्ट खाली है। अब कंपनी के पास एक पहले से इंफ्रास्ट्रक्चर था, राउटर था, स्विच था। मैं छोटा सा एक ड्रॉ करके दिखा रहा हूँ, कितने भी बड़े लेवल का हो सकता है, सिर्फ इसकी क्वांटिटी बढ़ेगी। मान लीजिए एक स्विच कम पड़ रहा है तो एक और स्विच उसके साथ में आप अटैच कर सकते हैं। एक और स्विच मैंने इसके साथ में अटैच कर दिए, ये लीजिए एक और स्विच अटैच कर लिया, 1 2 3 4, यहाँ से और लाइन निकल गए, 5 लाइन निकल गए, ठीक है। अब आप वहाँ पे क्या लेकर गए, छोटे कंपनी की बात करूंगा, ज़्यादा पहले बड़ा नहीं बताऊंगा आपको। छोटे कंपनी में एक जैसे गए, छोटा या मीडियम स्केल का कंपनी, जहाँ पे पहले से उनके पास राउटर लगा था, स्विच लगा था। अब आपने वहाँ पे लगाना है मान लीजिए कुछ आईपी कैमरे, ठीक है, और डीवीआर, एनवीआर, जो भी नेटवर्क डिवाइस आपने लगाना, मतलब कंपनी की क्या रिक्वायरमेंट है वहाँ पे, कंपनी को कुछ सर्वेलेंस मशीन्स लगाने हैं। एग्जाम्पल के लिए सबसे पहले जैसे मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ पे पिंग और आईपी कॉन्फ़िग का यहाँ पे प्रैक्टिकल कराना है। बेसिकली मैं डीवीआर का वर्ड यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ, डीवीआर वर्ड यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। चाहे तो डीवीआर हो सकता है, चाहे आईपी कैमरा हो सकता है, चाहे एनवीआर हो सकता है। तो यहाँ पर मैं डीवीआर वर्ड यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि प्रैक्टिकल इसी पे करने वाले हैं। ये होने के बाद आगे एनवीआर पे बताएंगे, उसके बाद आईपी कैमरे पे बताएंगे। जैसे दो डीवीआर आपने लगाया, ये जो राउटर है कंपनी के सेक्शन 1 में लगा हुआ है, सेक्शन 1 में, सेक्शन 1 मान लीजिए बिल्डिंग में, ऐसे बिल्डिंग होती है ना, A wing, B wing, A wing section 1 बोला उन्होंने, और ये बी विंग सेक्शन 2, ठीक है। A wing section 1, B wing section 2। तो ए विंग में एक सिस्टम लगा है, राउटर लगा है, और बी विंग में एक लगा है। उन्होंने क्या किया, कंपनी ने क्या किया, एक राउटर से एक लाइन इसको दिया और स्विच से इसको दिया। चाहे तो इससे भी दे सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। आपस में वैसे भी एक दूसरे के साथ कनेक्टिविटी रहती है, ठीक है। तो <clears throat> यहाँ पर हमने क्या किया, अपना एक डिवाइस लगाया डीवीआर, ठीक है, डीवीआर 1, और यहाँ से मैंने क्या किया, लगाया डीवीआर 2, डीवीआर 2, बराबर। समझ में आया? समझ में आया तो ही हाँ बोलो, अदरवाइज बोलो कि सर नहीं समझे। बताइए क्या ये समझ में आया सबको? मैंने जो ड्रा बनाया इस फिगर में मैंने क्या क्या ड्रॉ किया, सेक्शन 1 में कंपनी ने एक सिस्टम लगवाया जिसमें मान लीजिए 16 कैमरे थे, 16 कैमरे हमने सेक्शन 1 पे लगाए, यहाँ पर 16 कैमरा और 16 कैमरा सेक्शन 2 पे लगाया, ठीक है। 32 कैमरे का हमको एक ऑर्डर मिला किसी कंपनी से। सेक्शन 1 में हमने 16 कैमरे लगाए, सेक्शन 2 में हमने 16 कैमरे लगाए, हमने दो डीवीआर लगाए। बात ये हो रही है, ठीक है। अगर आईपी कैमरा होता तो वहां पे आईपी कैमरे की आईपी की काउंटिंग होती। ईच एंड एवरी आईपी कैमरे को आईपी एड्रेस देना पड़ता है, तो ईच एंड एवरी आईपी कैमरे का आईपी एड्रेस काउंट होता है, ठीक है। लेकिन अगर डीवीआर है तो जितना भी एनालॉग आप कैमरा लगाएंगे उसमें ईच एंड एवरी कैमरे का आईपी काउंट नहीं होगा ना, क्योंकि एनालॉग कैमरे को कोई आईपी नहीं दी जाती। वो खाली आपने केबल लगाया डीवीआर पर और डायरेक्ट पावर दिया, वो चालू हो गया, ठीक है, डीसी करंट दिया और चालू हो गया, करेक्ट। आईपी कैमरे में क्या होता है कि कैमरा हम लोग लगाते हैं, अलग अलग लोकेशन से कैमरा कनेक्ट होकर कहाँ आता है, नेटवर्क स्विच पे आता है, और नेटवर्क स्विच से केबल कहाँ जाती है, एनवीआर पे जाती है। तो इसमें आईपी एड्रेस किसको किसको देना पड़ रहा है, हमारे जितने भी आईपी कैमरे हैं उसको आईपी एड्रेस देना पड़ रहा है, एनवीआर को आईपी एड्रेस देना पड़ रहा है, गॉट it. इसमें हम लोग खाली डीवीआर को आईपी देंगे, ठीक है, वो भी बताएंगे, आगे बताएंगे, पहले ये कंप्लीट कर लेते हैं। जैसे फर्स्ट यहाँ पर हम सबसे पहला चेक क्या करेंगे, सबसे पहला हमारा जो चेक लिस्ट होगा वो ये होगा कि इसको क्या आईपी मिला हुआ है, मतलब राउटर का हम लोग बाय डिफॉल्ट क्या चेक करेंगे, आईपी एड्रेस चेक करेंगे। First we have to check the by default IP address of router. Router का लेबल आप उल्टा ऐसा करके देखेंगे तो वहां पर आईपी एड्रेस मेंशन रहता है, ठीक है। मैं कमांड भी बता देता हूं, वैसे आप जाते ही ये मत कर देना कि राउटर उठाया, उल्टा किया, सब खोल खाल के बोले सर मैं तो लेबल रीड कर रहा हूं राउटर का, तो वैसा कुछ करना नहीं है। राउटर के पीछे लेबल लिखा रहता है और आईपी एड्रेस होता है उसके ऊपर लिखा हुआ प्रिंटेड लेबल पे, ठीक है। लेकिन इंजीनियर्स को ये बात सही नहीं है कि वो जाते ही राउटर का लेबल चेक करे और वो देखे बोले यार क्या कर रहे हो ये, ऐसे आप राउटर का क्यों उलट पुलट कर रहे हो पूरा, ठीक है। तो नेटवर्क इंजीनियर सारा काम कमांड्स पर करता है, गॉट it, commands पे करता है नेटवर्क इंजीनियर सारा काम। हाँ, राउटर का लेबल भी आप चेक कर सकते हैं, बट ऐसा भी तो हो सकता है ना कि जो वहाँ का जो IT head है या IT है, कंपनी पॉलिसी के हिसाब से उन्होंने क्या किया कि आईपी एड्रेस को चेंज कर दिया है, क्लास चेंज हो सकता है, क्लास शिफ्टिंग उन्होंने कर दिया, तो वो लेबल पर जो लिखा है जो भी बाय डिफॉल्ट आईपी उसके फिर कोई मायने नहीं रह गए, ठीक है। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, उस नेटवर्क में कनेक्टेड किसी भी कंप्यूटर से ये कमांड रन करना है। क्या कमांड है ये? IP config command. उस रिपीट कर रहा हूँ एक और बार, उस नेटवर्क में कनेक्टेड जो कोई भी कंप्यूटर है उससे आपको क्या कमांड रन करना है? IP config. IP config से कौन सा इंफॉर्मेशन आपको मिलेगा? आईपी कॉन्फिग कमांड से आपको दो इंफॉर्मेशन मिलेगा, जिसमें से एक ही इंफॉर्मेशन आपके काम की होगी। आईपी कॉन्फिग कमांड से आपको सबसे पहले तो मिल जाएगा गेटवे एड्रेस, ठीक है, इसका भी प्रैक्टिकल करवा दूंगा। गेटवे मिलेगा, क्या मिलेगा? पहला इंफॉर्मेशन आपको गेटवे मिलेगा। First information you will get a gateway address for the entire networks. उस पूरे नेटवर्क में क्या गेटवे यूज हुआ है वो आपको मिलेगा। दूसरा इंफॉर्मेशन आपको क्या मिलेगा? उस डिवाइस का खुद का IP address, self IP address. जैसे ये वाला मेरे पास एक लैपटॉप है, इससे मैंने एक कमांड खट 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 टाइप किया कि आईपी कॉन्फिग मारा मैंने, तो उस कंप्यूटर का खुद का आईपी एड्रेस मिलेगा, खुद का, किसका? खुद का सेल्फ आईपी एड्रेस। ये बात क्लियर हुई। दूसरा आपको क्या मिलेगा? गेटवे। इसमें आपके मतलब की चीज क्या, what is the important thing for you, आपके मतलब की चीज इसमें क्या होगी? Gateway. Important thing for you is the gateway address, उसको आपने नोट कर देना है। फॉर एग्जाम्पल आपको गेटवे मिला 192.168.0.1, इसको आपने नोट कर लेना है कि भैया ये जो है क्या है ना, गेटवे एड्रेस है, ठीक है। बस ये आपको मिल गया। अब आपने क्या करना है, ये आपका फर्स्ट डीवीआर था, ये आपका सेकंड डीवीआर था, सॉरी ये वाला है फर्स्ट डीवीआर या ये सेकंड डीवीआर। देखो डीवीआर मैं वर्ड यूज कर रहा हूं, बट डीवीआर के जगह पे एनवीआर भी हो सकता है, नेटवर्क वीडियो रिकॉर्डर, ठीक है। तो डीवीआर, एनवीआर, एचवीआर, उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता है, networking सेम है सबके लिए, कुछ भी डिफरेंस नहीं है, ठीक है। मैं अभी फिलहाल आपको स्टार्टिंग डीवीआर से करा रहा हूँ, उसके बाद एनवीआर बताऊंगा, उसके बाद आईपी कैमरा बताऊंगा, ठीक है। पहले हम लोग यहाँ से शुरू करते थे। तो आईपी कैमरा है तो सभी आईपी कैमरा को इंडिविजुअली एक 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 करके आईपी देना पड़ेगा, और अगर एनवीआर है तो एनवीआर को भी आईपी देना पड़ेगा, लेकिन यहाँ पे ना तो आईपी कैमरा है ना ही एनवीआर है, यहाँ पे सिर्फ डीवीआर है, इसके लिए हम लोग डीवीआर को टारगेट कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इसका मैंने क्या निकाल लिया, ये डिवाइस का मैंने निकाल लिया गेटवे, जो मैंने यहाँ पे लिख दिया 192.168.0.1। अब मेरा सिस्टम 1 सिस्टम 2, यहाँ पे साफ क्लियर लिख लेता हूँ DVR 1 और DVR 2, ठीक है। एनवीआर है तो एनवीआर लिखे, मैं स्लैश कर लेता हूँ NVR 1, ठीक है। अब यहाँ पे हमने इसको आईपी भी देना है, गेटवे भी देना है, इसको आईपी भी देना है, गेटवे भी देना है, ठीक है। आईपी भी देना है और गेटवे भी देना है।
आईपी भी देना है और गेटवे भी देना है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर <clears throat> काफ़ी सारे लोगों से मैं ये पूछूंगा तो मुझे मालूम है इसका सही जवाब ही देंगे लोग। मुझे बताइए गेटवे एड्रेस क्या यहाँ पर देंगे हम लोग? गेटवे एड्रेस बताइए क्या देंगे?
गेटवे एड्रेस में सेम देंगे
सेम देंगे 192.168.0.1, 192.168.0.1। हमने दोनों ही सिस्टम को क्या किया, same to same gateway address दिया। We assigned the same gateway address to both machines, दोनों को सेम दिया। अब अगर आईपी एड्रेस देने की बात होती है तो क्या आईपी एड्रेस देंगे, उसका भी लॉजिक है। क्या लॉजिक है? जैसे आपको ऑलरेडी पता है, ठीक है, सबनेटिंग का एक बेसिक मैंने बताया था कल आपको बेसिक, ठीक है, एडवांस अभी बाकी है। 192.168.1.0, 192.168.0, स्टार्टिंग के तीन नंबर हम सेम देते हैं, ठीक है। जैसे 192.168.0, यहाँ तक लास्ट का नंबर छोड़ देता हूँ, ऑक्टेट बोलते हैं इसको। 192.168.0, लास्ट का नंबर छोड़ देता हूँ यहाँ पर, वो आपको बताना है। बताइए क्या रखूँ यहाँ पे लास्ट पे नंबर में? सॉरी क्या रखूं, जोर से बोलिए थोड़ा। नंबर 2, और सेकंड वाले मशीन को Number 3।
Number 3. In any number sir.
धड़ाम से आईपी एड्रेस नहीं देना है, धड़ाम से आईपी नहीं देना है, ठीक है। जैसे कोई गिरता है ना सर, धड़ाम से स्लिप हो गए, वैसे आईपी नहीं देना है। ऐसा हो सकता है ना कि जो नंबर आप यहाँ पे असाइन करने वाले हैं वो और भी किसी मशीन ने लिया हुआ हो, इस बात पर आपने गौर नहीं किया क्योंकि मैंने ये बताया नहीं था, आज फर्स्ट टाइम बता रहा हूँ। देखिए यहाँ पर डायरेक्ट आप नंबर असाइन मत कीजिए, जैसे 2 या 3 आपने ओरली बोल दिया, ठीक है, बड़ी आसानी से बोल दिया, आपने बोला सही बोला, आपने गलत नहीं बोला, आपने सही बोला। मैंने क्या बताया, यहाँ पे कंपनी का ऑलरेडी एग्जिस्टिंग नेटवर्क था पहले से, उनके स्विच थे, राउटर थे, सेक्शन 1 सेक्शन 2, मतलब दो बिल्डिंगें ऑलरेडी थी, मतलब उस कंपनी में ऑलरेडी पहले से ही कुछ कंप्यूटर लगे हुए हैं, काफ़ी सारे लोग लैपटॉप को या मोबाइल को भी उसे एक्सेस कर रहे हैं, ठीक है। तो ऑलरेडी कंपनी के पास इंफ्रास्ट्रक्चर है, लगा लगाया है, सब कुछ बेस है, मतलब वो ऐसा है ना कि ऑलरेडी वहां पर काफ़ी सारे डिवाइसेस जो कनेक्टेड है एक दूसरे के साथ, कुछ ना कुछ तो आईपी लिए हुए हैं। अब आप गए और आपने धड़ाम से इसको आईपी दे दिया 2 और 3, पहले से ही अगर कोई डिवाइस ये सेम आईपी लिया हुआ होगा तो उस केस में क्या होगा, आपका भी सिस्टम डाउन होगा और उनका भी सिस्टम डाउन होगा।
System crash.
एट अ टाइम जितने भी नंबर डुप्लीकेट मिलेंगे नेटवर्क में, वो दोनों सिस्टम डाउन हो जाएंगे। फिर क्या करोगे, उनका चलता चलाया, उनका चलता चलता ही कंप्यूटर डाउन हो जाएगा, उनका नेटवर्क डाउन हो जाएगा उनका, ठीक है। जितने भी आईपी एड्रेस कॉन्फ्लिक्ट होते जाएंगे उतना ही उतने डिवाइस के नेटवर्क डाउन होते जाएंगे। जैसे आपका नाम है फैयाज और आपका भी नाम फैयाज है, मैं एक को बोलूंगा फैयाज, बोलूंगा फैयाज, तो कितने लोग हाथ उठाएंगे? दोनों लोग हाथ उठाएंगे, वैसा कॉन्फ्लिक्ट हो जाएगा। आपका नाम भरत है, वहां भी भरत नाम का कोई है, मैं बोलूंगा भरत, दोनों लोग हाथ उठाएंगे। तो आईपी एड्रेस कभी भी कॉन्फ्लिक्ट नहीं होना चाहिए, इस बात का विशेष ध्यान रखें। IP address should not be conflict. एक बार जो आईपी एड्रेस यूज हो गया पूरे नेटवर्क में जिस डिवाइस के लिए, दोबारा वो आईपी एड्रेस कम से कम उस नेटवर्क में दूसरे किसी डिवाइस के लिए यूज नहीं होगा।
ठीक है, ये बात समझ आई। एक नेटवर्क बन रहा है एक राउटर से, एक राउटर को ही तो फॉलो कर रहे हैं ना यहाँ पे हम लोग, तो एक नेटवर्क बनाने के लिए एक राउटर हमने यूज किया यहाँ पर ऑलरेडी। तो इसके लिए मैंने आपको एक सही तरीका जो बताया है वो क्या है, use the ping test command before assigning IP address. किसी भी डिवाइस को आईपी एड्रेस असाइन करने से पहले कौन सा कमांड आपने रन करना है? Ping command. और पिंग कमांड को रन कैसे करेंगे, इसका मैं पूरा कमांड यहां पे लिख देता हूं, फिर इसके बाद प्रैक्टिकल कराएंगे। PING space और आईपी एड्रेस, ठीक है, और फिर एंटर, ये कमांड आपको रन करना है। मैं यहाँ पे वापस लिख देता हूँ पिंग, जैसे आपने मान लीजिए इसको आईपी एड्रेस देना है नंबर 2, तो मैं यहाँ पर पिंग स्पेस 192.168.0.2 लगा के एंटर दूंगा तो मुझे रिप्लाई मिलेगा 64 64 64 64, ऐसे चार बार मुझे रिप्लाई मिलेगा और वहाँ पे 0% लॉस लिखा हुआ आएगा। इसका मतलब होगा कि हमारा डिवाइस का रिप्लाई आ रहा है। देखिए अगर मान लीजिए नंबर 2 आप देने वाले थे, दिए नहीं हो, नंबर देने वाले थे, दिए नहीं हो, और आपको रिप्लाई मिल गया, मतलब ये आईपी एड्रेस आप यूज न करें, क्योंकि रिप्लाई आ रहा है मतलब किसी ने लिया है। मैं यहां से आवाज दूंगा, साहिल बोलेंगे यस सर, इमरान बोलेंगे यस सर, मतलब वो नाम किसी ने लिया हुआ है, वो नंबर किसी ने लिया हुआ है, तो वो नंबर दोबारा हम अपने किसी और डिवाइस को नहीं दे सकते, फिर कोई और नंबर ट्राई करेंगे। जैसे मान लीजिए यहाँ पे मैं ट्राई करता हूँ और कोई नंबर जैसे 10, नंबर 10, तो 10 से मान लीजिए रिप्लाई नहीं आ रहा है, 100% लॉस, रिप्लाई नहीं आ रहा है, इसका मतलब क्या हुआ?
नहीं लिया हुआ है, ऑलरेडी यूज हुआ है,
इसका मतलब क्या हुआ? ऑलरेडी यूज नहीं हुआ है, ऑलरेडी यूज नहीं हुआ है, अवेलेबल है।
ये नंबर
रिप्लाई नहीं आने का मतलब क्या है?
यूज नहीं हुआ है,
हाँ, अगर मैं यहां पे बोलूं किसी का नाम विकास गुप्ता, खड़े हो जाओ, कोई है? नहीं है, तो रिप्लाई आएगा? नहीं आएगा। नंबर असाइन करने से पहले अगर मैं ये कमांड चलाऊं और वहां से रिप्लाई नहीं आया तो इसका क्या मतलब हुआ?
मतलब ये सही नंबर असाइन कोई डिवाइस नहीं किया, नहीं है,
नंबर अवेलेबल है, कोई और डिवाइस ये नंबर, हाँ, कोई और डिवाइस ये नंबर यूज नहीं किया है।
नहीं
चलिए अब इसी का प्रैक्टिकल बताएंगे। सबसे पहले हम इसको प्रैक्टिकली करके देखेंगे, ये होने के बाद में फिर दूसरे टॉपिक पे आएंगे SADP पे। ये होने के बाद फिर जो सबसे एडवांस टॉपिक है जो ज़्यादातर CCNA में सिखाते हैं, सिस्को सर्टिफाइड नेटवर्क एसोसिएट के क्लास में सिखाते हैं, जहाँ सीखने के लोग 50-50 हज़ार 1-1 लाख रुपया पैसा खर्च करते हैं, वो आज आपको इस networking के क्लास में सीखने को मिलेगा। सबनेटिंग जो सबसे इंपॉर्टेंट है। देखिए बिना सबनेटिंग सीखे कोई भी CCTV इंजीनियर बन नहीं सकता, खाली टेक्नीशियन तक ही सीमित रहेगा, क्योंकि सबनेटिंग जाने बगैर आप कभी भी बड़ा प्रोजेक्ट कर नहीं पाएंगे। ठीक है, क्योंकि बड़े प्रोजेक्ट के लिए बहुत बड़ी रेंज निकलती है आईपी की। 400 कैमरे लगाने हैं, 2000 कैमरे, 3000 कैमरे लगाने हैं, तो आईपी एड्रेस का एक सही कैलकुलेशन का आपको नॉलेज होना चाहिए। तो लास्ट टॉपिक हमारा यही रहेगा, उसके बाद फिर हम आएंगे आईपी कैमरा इंस्टॉलेशन पर। Let's start the first topic through the CMD। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर आपको करके दिखा रहा हूँ, फिर यहाँ पर दो सिस्टम लगेंगे, एक वहाँ और एक यहाँ। एक्स बटन प्रेस करो, वहाँ से दो बटन, दो सिस्टम लगेंगे, बारी बारी से आप एक एक सिस्टम पर इसका प्रैक्टिकल करेंगे। चलिए मैं अभी आपको करके दिखा रहा हूँ। देखिए यहाँ पर सबसे पहले आप चेक करें, बाय डिफॉल्ट मैं एक आपको करके दिखा रहा हूँ। यहाँ पर बाय डिफॉल्ट इसका जो आईपी एड्रेस है वो है ये वाला, ठीक है, 190.68.100.5, ठीक है। अब जैसे मुझे ये आईपी चेंज करना है तो मैं इसको क्या दे सकता हूँ आईपी एड्रेस, ठीक है। अब मैं सबसे पहले यहाँ पर <clears throat> अच्छा ये केबल मैं यहाँ से निकाल कर यहाँ लगा देता हूँ ताकि बड़े स्क्रीन पर आपको क्लियर दिखे, कोई दिक्कत नहीं आए बड़े स्क्रीन पर आपको, ठीक है। इमरान बाहर कौन है, उनको अंदर बुला लीजिए, उनको बोलो कि आके बैठो। Okay, we connected here and we are running the command. We are running the command cmd. First cmd, click the cmd command. देखिए cmd अगर आप विंडोज में टाइप करेंगे ना, cmd क्या होता है ना, बेसिकली एक कमांड है, पहले से ही ऑलरेडी ये सॉफ्टवेयर विंडोज में होता है, तो अलग से कोई सॉफ्टवेयर आपको इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है। तो हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे, हाँ, फर्स्ट रन the CMD।
CMD लिखना सर।
देख पा रहे हैं स्क्रीन को सभी लोग? ओके, तो सबसे पहले यहाँ पर CMD type करेंगे, CMD type करेंगे तो इस तरह की एक ब्लैक विंडो ओपन होगी, गॉट it. और अब यहाँ पर हम एक कमांड लिखेंगे। सबसे पहला कमांड है पिंग स्पेस और जिस भी डिवाइस को टेस्ट करना है उसका आईपी एड्रेस डालेंगे। इसको थोड़ा सा यहाँ टर्न कीजिए मॉनिटर को मेरे तरफ। अब देखिए ये डिवाइस का जो आईपी है वो ये है, इसका पासवर्ड डाल देते हैं admin123, इसको लॉगिन करेंगे पहले तो। ओके, अब इसका आईपी एड्रेस रीड करें क्या है, 192.168.0.7, ठीक है। इसको मैं क्लियर कर देता हूं सबसे पहले, ये हो गया हमारा क्लियर, ठीक है।
अब मैं इसको एक आईपी एड्रेस देना चाहता हूँ। I want to assign some IP address to this device. By default इसका मान लीजिए कंपनी की सेटिंग के हिसाब से आईपी दिया हुआ है 192.168.0.7। कंपनी की सेटिंग के हिसाब से क्या आईपी इसका दिया हुआ है?
192.168.0.7
192.168.0.7। अब मुझे नहीं पता ये सही आईपी है या गलत आईपी है, मुझे नहीं पता, ठीक है। मुझे इसको एक सही आईपी देना है। मैं वापस रिपीट कर रहा हूँ, ये लाइन इसी लाइन का प्रैक्टिकल है। कंपनी की मान लीजिए बाय डिफॉल्ट आईपी एड्रेस जो दी हुई है, कंपनी ने बाय डिफॉल्ट आईपी एड्रेस क्या दिया?
168.0.7
192.168.0.7। ये आईपी एड्रेस सिस्टम को असाइंड है कंपनी से। जब आप नया सिस्टम लेके आए, बैक बॉक्स में से बाहर निकाले, बाय डिफॉल्ट आपने चेक किया कि भैया ये कंपनी का आईपी है 192.168.0.7। लेकिन हम जब तक करेक्ट आईपी असाइन नहीं करेंगे सिस्टम को, क्या हमारा सिस्टम नेटवर्क में आएगा?
No sir, No sir, नहीं
नहीं आएगा sir.
नहीं आएगा ना। तो करेक्ट आईपी असाइन कैसे करेंगे?
नहीं।
करेक्ट आईपी असाइन करने के लिए हमें क्या पता होना चाहिए? हमें क्या पता होना चाहिए? करेक्ट आईपी पता लगाने के लिए हमारे पास कौन सा इंफॉर्मेशन होना चाहिए?
Gateway.
Yes, gateway. और गेटवे निकालने का कमांड क्या है?
Ping dot IP config.
Ping
कौन बोला पिंग?
IP config.
Gateway निकालने के लिए कमांड क्या है?
CMD sir. CMD नहीं, गेटवे निकालने के लिए config.
सही बताइए सोचकर।
IP config.
हाँ, क्या कमांड है गेटवे निकालने के लिए?
IP config.
वापस बोलो।
IP config.
गलत कौन बोला था? हाथ उठाओ। आप 10-10 बार लिखेंगे बुक में, क्या लिखेंगे? आईपी कॉन्फ़िग कमांड। क्या करने के लिए यूज होता है?
Gateway निकालने।
गेटवे निकालने के लिए। ठीक है, यहां ध्यान दीजिए, गेटवे निकालने के लिए सबसे पहले हम लोग आईपी कॉन्फ़िग कमांड टाइप करेंगे, आईपी कॉन्फ़िग। ठीक है, ये देखिए आईपी कॉन्फ़िग डन किया। यहां पे क्या मिला आपको आईपी कॉन्फ़िग डालने से? Default gateway. इसको रीड करें, डिफॉल्ट गेटवे क्या है?
Default gateway
इसको रीड करें, डिफॉल्ट गेटवे क्या है? 192.168।
2
तो ये गेटवे मिल गया हमें बाय डिफॉल्ट 192.168.100.2। इसको नोट कर लेना है सबसे पहले, क्योंकि कोई जरूरी नहीं है कि वही गेटवे होगा जो मैंने बोर्ड पे लिखा है, वो तो एग्जाम्पल के लिए मैंने लिखा था। ठीक है, वो सिर्फ एग्जाम्पल दिया था, प्रैक्टिकल सिनेरियो थोड़ा सा अलग हो सकता है, तो हम लोग प्रैक्टिकल सिनेरियो पर भी बात करेंगे। तो हमें क्या मिला गेटवे 192.168.100.2, इसको नोट कर लेना है। इस गेटवे के अकॉर्डिंगली हमने क्या देना है? आईपी एड्रेस देना है। चलिए अब मैं यहाँ पर असाइन कर लेता हूँ। पहले तो सेम टू सेम गेटवे यहाँ पर पुटअप करना है, 190.168.100.2। जितने भी मशीन है उसको सेम गेटवे आप पुटअप करें। उसके बाद आईपी क्या देना है? 192.168.100. मान लीजिए ये आईपी देना है 192.168.100.2। पहले चेक कर लेते हैं अवेलेबल है या नहीं। तो इसको अगर मैं पिंग करूंगा तो वो क्या दिखाएगा? अवेलेबिलिटी दिखाएगा। PING space 192.168 PING space 192.168 0.7 0.7, हाँ
7।
100.
100.7 ये आईपी है। देखो रिप्लाई आ रहा है, रिप्लाई मिला या नहीं मिला बताइए। यहाँ पे क्या शो कर रहा है, डेस्टिनेशन होस्ट अनरीचेबल, मतलब इस नंबर का कोई भी होस्ट मौजूद नहीं है, not available. इस नंबर का कोई भी होस्ट उसको नहीं मिला, मतलब इस नंबर का आईपी कोई भी डिवाइस लिया हुआ नहीं है। ठीक है, कैसे होगा, क्योंकि इसका तो आईपी कुछ और ही है, रेंज कुछ और ही था। हम क्या फाइंड आउट कर रहे हैं कि उस नेटवर्क में क्या ये नंबर का आईपी किसी और ने तो नहीं लिया है। तो बताइए क्या इस नंबर का आईपी अवेलेबल है या नहीं, अवेलेबल है या नहीं? यस, अवेलेबल है, क्योंकि रिप्लाई नहीं आया इस नंबर से, अवेलेबल है। चलिए इसको हम इसको सेव कर लेते हैं, क्लिक the apply button, और ये हो गया सेव। अब हम चेक करते हैं इसको, देखिए आया रिप्लाई, ये देखिए गॉट it the reply. देखिए मैं फिर से अभी बता देता हूँ, थोड़ा सा स्क्रीन को यहाँ नज़दीक ले गए। 192.168 100.7 को यहाँ पर पिंग किया और देखिए 64 64 64 64 रिप्लाई मिला, रिप्लाई मिला, असाइन करने के बाद में रिप्लाई मिला, सेव करने के बाद 0% लॉस, मतलब कुछ भी लॉस नहीं है, मतलब ये आईपी एड्रेस हमारे सिस्टम को असाइन हो गया। फर्स्ट कंडीशन में देखिए रिप्लाई नहीं मिला था, सेकंड कंडीशन में रिप्लाई मिल गया। तो अब समझ में आया? एक और बार मैं बता देता हूँ, सही जवाब देना है, ठीक है। अब मान लीजिए यहाँ पर मुझे नंबर देना है 192.168 100.12, 192.168 100.12, ठीक है। तो अब मैं क्या करूंगा, पहला स्टेप क्या लूंगा, यहां से जो आईपी एड्रेस असाइन करना है उसको पिंग करूंगा 100.12 बराबर, और इसको मैंने पिंग किया, ये देखिए।
Yes.
तो मुझे बताइए रिप्लाई मिला या नहीं मिला?
नहीं मिला।
यहां पे क्या शो कर रहा है,
Destination host unreachable, unreachable 0%।
destination host unreachable. कितना परसेंट लॉस? 0%, मतलब पूरा कंप्लीट लॉस हो गया, ठीक है। डेस्टिनेशन होस्ट अनरीचेबल मतलब ये नंबर का होस्ट अनरीचेबल है, मौजूद नहीं है। तो ये आईपी एड्रेस हम इसको दे सकते हैं कि नहीं दे सकते हैं? दे सकते हैं। क्यों दे सकते हैं?
क्योंकि सर ये मौजूद नहीं है कोई भी डिवाइस।
ये आईपी एड्रेस अवेलेबल है, ये आईपी एड्रेस अवेलेबल है, इसकी कंफर्मेशन कैसे मिली हमें?
पिंग किए सर इसको हम लोग, पिंग किए
क्योंकि पिंक से
हाँ, पिंग करने से क्या आया है यहां पर, यहां पे क्या मिला?
0% लॉस आया सर।
0% लॉस मिला, लेकिन इस नंबर यूज नहीं हुआ इस नंबर का,
ये नंबर यूज नहीं हुआ, ठीक है।
इसलिए
अगर यूज हुआ होता तो क्या मिलता? रिप्लाई होता। अगर मैं आवाज दूं राकेश, रिप्लाई नहीं आ रहा है भाई, रिप्लाई नहीं आ रहा है, 0% लॉस, रिप्लाई नहीं आ रहा है।
कोई नहीं होगा, कोई नहीं है।
रिप्लाई आ रहा है? नहीं आ रहा है। Destination host unreachable, Rakesh reply नहीं आया। अब मैं आवाज दूं साहिल,
Yes sir.
इमरान?
Yes sir.
आया reply?
Yes sir.
Yes sir आया।
साहिल का भी आया रिप्लाई?
Yes
yes sir, इसका मतलब है अवेलेबल यूज है।
जो नंबर अवेलेबल रहेगा उसका रिप्लाई आएगा, जो नंबर अवेलेबल नहीं है उसका रिप्लाई नहीं आएगा। मैंने क्या बोला था, नंबर, आप आईपी नंबर को क्या कंसीडर करें, पर्सन नेम, फैमिली मेंबर, नाम, परिवार के सदस्य, घर। एग्जाम्पल याद आ रहा है वो कि नहीं आ रहा है?
Yes sir, आ रहा है।
चलिए इसको अब असाइन कर देते हैं। क्या असाइन करना है, ये नंबर जो यहाँ से हमने टेस्ट किया 12 नंबर, तो ये 12 नंबर मैं यहाँ पे असाइन कर देता हूँ।
सर इससे पहले हमें गेटवे फाइंड करना पड़ता है।
पहला तो कंडीशन यही है कि गेटवे फाइंड आउट करें। गेटवे फाइंड आउट नहीं करेंगे तो आपको पता ही नहीं चलेगा। क्या नहीं पता चलेगा?
गेटवे फाइंड करने के लिए आईपी
गेटवे क्या है, और गेटवे मालूम नहीं पड़ेगा तो आईपी बना ही नहीं पाएंगे आप। चलिए यहाँ पे नंबर 12 मैंने देख लिया, मैंने सेव कर दिया, बटन दबाया अप्लाई का, डन हो गया। ठीक है, अब मैं यहाँ से इसको टेस्ट करता हूँ, पिंग 192.168.100.2। देखिए रिप्लाई आया,
यस सर,
आ गया,
रिप्लाई आ गया।
आ गया।
इसका मतलब क्या हुआ, ये आईपी ले लिया हमारा डिवाइस।
ले लिया डिवाइस।
बारी बारी से यही मेथड यूज करके हम लोग जितना भी डिवाइस इस कंपनी में सेटअप करेंगे सेक्शन 1 सेक्शन 2 में, सबको ऐसे ही आईपी एड्रेस देना होता है। अभी पहले छोटे पे बता रहा हूँ, उसके बाद मीडियम पे बताऊंगा, उसके बाद लार्ज जो सेटअप होता है उस पर बताऊंगा। Small, medium and large. Large में आप पूरा एक्सपर्ट मोड सीखेंगे। ठीक है, अभी एक और एग्जाम्पल बता देता हूँ ताकि आपको मालूम पड़े कि हमारा डिपेंडेंसी ये कमांड्स का सिर्फ ये मशीनों तक ही सीमित नहीं है। जैसे फॉर एग्जांपल कि <clears throat> हमारे पास कोई एक और डिवाइस है, जैसे फॉर एग्जांपल कौन सा डिवाइस लूँ, चलिए वो कंप्यूटर ले लेते हैं। ठीक है, आईपी कॉन्फ़िग मारिए भरत वहाँ पे कंप्यूटर पे।
किया हुआ है।
वो आईपी कॉन्फ़िग मारने से क्या मिला आपको, एक तो गेटवे मिला और एक उस कंप्यूटर का आईपी मिला। उस कंप्यूटर का आईपी रीड करके बताओ,
192.168.0.7।
बताइए क्या आईपी एड्रेस शो कर रहा है उस कंप्यूटर के लिए,
192.168.0.1 default gateway sir.
IP address बताओ।
192.168.0.7।
ठीक है, अच्छा जीरो की रेंज है, मतलब ये इस वाले राउटर से कनेक्टेड नहीं है, वहां से चेंज करो, राउटर चेंज करो, इस राउटर से कनेक्ट हो जाइए, टेस्ट वाईफाई नाम के राउटर से।
सेम ये डिफरेंट
राउटर शिफ्ट कीजिए, कौन से राउटर से कनेक्टेड था वो
हाँ, टेस्ट वाईफाई टेस्ट वाइफ से। नहीं, जीएलएम से।
वो जीएलएम पे
जीएलएम से है।
पहले? जब ये कंप्यूटर जीएलएम नाम के एक राउटर से कनेक्टेड था, किसी और राउटर से कनेक्टेड था, उस वक्त क्या आईपी लिया था इसने कंप्यूटर ने?
डिफरेंट आईपी लिया था।
आईपी बोलिए, क्या आईपी था?
192.168.0.7।
0.7 था। लेकिन जैसे ही आपने ये वाले राउटर पे शिफ्ट किया, जिस राउटर पे ये CCTV का जो सेटअप लगा है, ठीक है, हम लोग जिस पे प्रैक्टिकल कर रहे हैं, तो क्या आईपी चेंज हुआ?
192.168.100.6.
हाँ चेंज हो गया ना आईपी, तो वो तो राउटर एक डीएचसीपी के थ्रू ऑटोमेटिकली कंप्यूटर को आईपी दे देता है, ठीक है, that is a DHCP option, ठीक है। बात ये नहीं हो रही है, बात अब पिंग की हम लोग कर रहे हैं। बताइए आईपी बताइए, 192.168 100.
6
100. हाँ अभी 100.6 को यहाँ पर हम पिंग करेंगे, तो 100.6 को पिंग करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, कमांड चलाएंगे। कौन सा कमांड चलाएंगे, 192.16, पहले तो पिंग लिखना है, पिंग 68, बोलो आईपी एड्रेस
100.6
100.6
100.6। ये देखिए रिप्लाई मिल रहा है, ये देखिए रिप्लाई मिल रहा है। रिप्लाई मिलने का मतलब क्या है कि हमारा डिवाइस कनेक्टेड है, ठीक है, डिवाइस कनेक्टेड है। अगर रिप्लाई नहीं मिलता तो हमारा डिवाइस कनेक्ट होता नहीं होता। अब मैं आपको है ना एक दूसरा एग्जांपल बता रहा हूँ। ये तो आपने समझ लिया कि आईपी एड्रेस चेंज कैसे करते हैं, अवेलेबल है या नहीं है उसको कैसे फाइंड आउट करेंगे, ये आपने समझ लिया, ठीक है। अब मैं आपको कंटिन्यूटी में एक दूसरा वेरिएशन बता रहा हूँ। वेरिएशन है, कमांड यही लिखना है, उसके आगे हाइफन टी टाइप करना है। हाइफन टी, हाइफन समझते हो, डैश, ऐसे माइनस जैसा होता है ना। यहाँ ध्यान दीजिए, यहाँ ध्यान दीजिए, जैसे अभी ये वाला एक डिवाइस है, ठीक है, इसको मैं पहले पिंग करके दिखा देता हूँ आपको। पिंग लिखा हमने, इसका आईपी एड्रेस डालना है, इसका आईपी एड्रेस रीड करके बताओ,
192.168.100.12।
192.12, 12 नंबर। यहाँ ध्यान दीजिए ना, ठीक है, उसको छोड़ दीजिए, उस पर प्रैक्टिकल कराऊंगा अभी मैं, ठीक है, सबका होगा प्रैक्टिकल। पहले यहाँ मैं बता देता हूँ अच्छे से आपको, फिर आधे लोग यहाँ बैठेंगे, आधे लोग वहाँ बैठेंगे, सब लोग अपना अपना बारी बारी से प्रैक्टिकल करेंगे। ओके, इसके आगे मैं स्पेस दूंगा, स्पेस बार होती है वो स्पेस दूंगा। स्पेस देने के बाद में ये कमांड चलाना है। स्पेस बार पे क्लिक करें, थोड़ा सा इसको डाउन कर देता हूँ, स्पेस हाइफन टी, ठीक है, हाइफन टी, हाइफन जो डालेंगे मतलब डैश लाइन रहता है ना, माइनस जैसा वैसा, और टी ट्रांसमिट वाला टी स्मॉल लेटर टाइप करना है, not a capital. अब देखिए क्या रिस्पॉन्स आता है, let's type the enter. ये देखिए, ये देखिए, इस कमांड को बोलते हैं लगातार, बार बार, लगातार, कंटिन्यूटी, नॉन स्टॉप, बिना गियर की गाड़ी, लगातार ये चलते रहेगा। देखिए ये नहीं रुकेगा, ये नहीं रुकेगा, देखिए चलते रहेगा। मैंने किसको पिंग किया, DVR का।
DVR
क्या आईपी था डीवीआर का?
192.168.100.12।
हाँ, इसके आगे मैंने स्पेस ट्रांसमिट मारा, ये देखिए चल रहा है, लगातार चल रहा है, ये चलते रहेगा, नहीं रुकेगा। ये कंटिन्यूटी का ऑप्शन कब आपको यूज करना है, ये वाला, इसमें छोटा सा वेरिएशन क्या लगाया, स्पेस हाइफन टी। ये कब यूज करना है, जब कोई केबल का फॉल्ट है या कस्टमर का ऐसा कंप्लेंट आ रहा है कि सर हमारा जो सिस्टम है कभी कनेक्ट होता है कभी नहीं होता है, बार बार डिस्कनेक्शन का इशू आ रहा है, तो हम लोग ये वेरीफाई करने के लिए ये कमांड यूज़ करते हैं कि भाई नेटवर्क में या तो ओवरलोड हो सकता है या रॉन्ग स्विचेस या राउटर्स यूज़ किए गए हैं, मतलब कैलकुलेशन नहीं किया गया स्पीड का, या फिर कोई फिजिकल फॉल्ट है जैसे केबल का फॉल्ट है या कनेक्टर लूज है, ठीक है, रस्ट हो गया है, कंटिन्यूटी नहीं आ रहा है, कभी चल रहा है कभी नहीं चल रहा है, ऐसा होता है ना कंप्लेंट, फ्रीक्वेंट डिस्कनेक्शन। एक वर्ड यहाँ पे ईजाद कर रहा हूँ, फ्रीक्वेंट डिस्कनेक्शन। फ्रीक्वेंट डिस्कनेक्शन का अगर कंप्लेंट है तो आप ये कमांड चला के देख ले, जिससे रिप्लाई आ रहा है नहीं आ रहा आपको पता चलेगा। अब देखिए मैं केबल को यहां से डिस्कनेक्ट करता हूं, परविंदर आप केबल को डिस्कनेक्ट करें वहां से, ये जो सिस्टम पे केबल लगी है ना इसको डिस्कनेक्ट कीजिए, यहां से कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। यहां से जो केबल लगी है ना इसको डिस्कनेक्ट कर दीजिए, ठीक है। डिस्कनेक्ट किया, क्या इफेक्ट हुआ नेटवर्क पर?
सर ये स्टॉप हो गया।
ये देखिए रिक्वेस्ट टाइम आउट, ये स्टॉप हो गया, got it, it is stopped, ये स्टॉप हो गया, रिक्वेस्ट टाइम आउट आया, बराबर, ओके।
ji sir.
ये तब तक रिक्वेस्ट टाइम आउट के मोड में रहेगा जब तक यहां से केबल डिस्कनेक्टेड रहेगी। केबल लगाइए फिर से, गॉट it, लगा दिया, यहां पे भी लाइट आ गई, ओके, दोबारा चलने लग गया, देखिए चलने लगा।
जी सर, रिप्लाई आ गया। Yes sir.
तो इससे हमें क्या मालूम पड़ता है, ये कमांड से हमें क्या पता चला, कंटिन्यूटी के कमांड से हमें क्या मालूम पड़ा?
सर यही पता चला कि मतलब जो मेरा आईपी कैमरा जो लगा हुआ है सर,
It's डिफॉल्ट हो
हाँ
कि वो मेरे कनेक्शन सही है कि नहीं है उसका, बस यही पता चला है।
अच्छा ठीक है, कनेक्शन सही है नहीं है,
लगातार चल रहा है कि नहीं।
आईपी are
इसको थोड़ा और अच्छे से बोलिए, क्लियर। मैंने कैसे क्लियरली बताया वैसे बताया। इमरान बताओ आप।
सर इससे ये पता चलता है कि हमारा जो डिवाइस है वो कंटिन्यू कनेक्टेड है कि नहीं।
कंटिन्यू कनेक्टेड है नहीं, राइट आंसर। ये थोड़े एब्सेंट होते जरूर है इमरान, लेकिन इनको समझ में सब आता है, ठीक है। थोड़ा एब्सेंट जरूर होता है ये, इसके लिए मैं डांटते रहता हूँ कि डेली रेगुलर आए, ठीक है। है टैलेंट है बंदे में, मतलब एब्सेंट होता है, हफ्ते में 2 दिन आएंगे 3 दिन आएंगे ये इमरान, बाकी दिन लगभग ज़्यादातर एब्सेंट रहते हैं, लेकिन जवाब सही दे रहा है, ये जवाब कभी गलत नहीं दिया। एक चीज़ इनको पूछो फट करके बता देंगे इमरान, ठीक है। हालांकि सभी लोग सही जवाब ही देते हैं, गलत नहीं देते, लेकिन आप क्या थोड़ा सा घुमा फिरा देते हो बात को। एकदम इंटरव्यू में जब आप बैठेंगे ना, तो आप बंदे को जज क्या किया जाता है, कैसे किया जाता है कि कितना क्लियर बात कर रहा है वो। कुछ लोग ऐसा आता सब है उनको, लेकिन बात ऐसा करेंगे ना, सामने वाले इंटरव्यूअर के माथे पे शिकन आ जाएगी, यार ये बोल क्या रहा है, पहले तो इसको समझ लूं मैं। इतना कुछ बोल लोगे लेकिन उसका आउटकम कुछ नहीं निकलेगा, बात इतनी सी रहेगी, घुमा फिरा के ये लंबा चौड़ा कर दोगे। जैसे वो एक मुझे याद आ रहा है, कोई मूवी देखी थी मैंने, बोले सर आपका घर कहाँ है, आप रहते कहाँ हैं? तो बोले वो मेरा घर है ना मस्जिद के सामने है। तो बोले मस्जिद कहाँ है? तो बोले मेरे घर के सामने है। तो बोले दोनों कहाँ है? तो बोले दोनों आमने सामने है। तो बोले <laughs> ये समझ में आ रहा है? तो ऐसा नहीं होना चाहिए, एकदम क्लियर बात करे, एकदम क्लियर समझाए। यहाँ पे मैं कैसे क्लियर आपको बता रहा हूँ, पिंग समझा, आईपी कॉन्फ़िग समझा, उसके बाद क्या समझा, कंटिन्यूटी। सबसे पहला काम, let's rewind once again this topic. सबसे पहले आईपी कॉन्फ़िग कमांड मारेंगे, एकदम फ्रेश लिख लीजिए, इसको चलेगा। सबसे पहले आईपी कॉन्फ़िग कमांड टाइप करेंगे। आईपी कॉन्फ़िग कमांड मारने से क्या मिलेगा आपको, क्या मिलेगा?
गेटवे पता चलेगा sir, Gateway.
Gateway address. Gateway address मिलने से आपको क्या बात पता चलेगी, क्या बात पता चलेगी? डिवाइस को क्या आईपी एड्रेस दूं, क्या गेटवे दूं, वो आपको मालूम पड़ेगा।
Yes sir.
Got it? IP address देने से पहले हम लोग क्या कमांड रन करते हैं?
CMD।
क्या कमांड हम लोग रन करते हैं?
IP ping कर चेक करेंगे।
Ping test
ping. Ping करने से क्या मालूम पड़ता है?
I
available है कि नहीं, अवेलेबिलिटी और not availability, ऐसा हमें मालूम पड़ता है।
Yes sir.
समझ आया?
Yes sir.
Available होगा तो रिप्लाई आएगा कि नहीं आएगा?
आएगा।
available reply है,
अगर कोई आईपी एड्रेस, अगर कोई डिवाइस पहले से आईपी ले लिया है बराबर, तो हमको कंटिन्यूटी में रिप्लाई मिलेगा या नहीं मिलेगा? मिलेगा ना, यस मिलेगा। और मान लीजिए हमने एक आईपी एड्रेस चलाया 192. पिंग स्पेस 192.160.100.67, और मान लीजिए रिप्लाई नहीं आया, रिक्वेस्ट टाइम आउट दिखाया, तो इसका मतलब क्या हुआ?
ये अवेलेबल नहीं है,
या सर आईपी कोई
ये आईपी
ये कोई
डिवाइस नहीं लिया है।
एड्रेस हम अपने मशीन को दे सकते हैं कि नहीं दे सकते हैं?
दे सकते हैं सर।
दे सकते हैं, क्योंकि अवेलेबल नहीं है।
नहीं है, रिप्लाई नहीं आया
अवेलेबल नहीं था तब उसने रिक्वेस्ट टाइम आउट दिखाया, या अवेलेबल था तब रिक्वेस्ट टाइम आउट दिखाया।
सर, अवेलेबल नहीं था इसीलिए।
वो आईपी किसी ने नहीं लिया था इसलिए उसने रिक्वेस्ट टाइम आउट दिखाया, इसका मतलब है वो आईपी अवेलेबल है, वो नाम किसी ने नहीं लिया था तब उसका रिप्लाई नहीं आया, इसका मतलब है अवेलेबल है, हम वो आईपी और किसी अपने मशीन को दे सकते हैं। Got it? और फ्रीक्वेंट डिस्कनेक्शन, ऐसा अगर कंप्लेंट आ रहा है तो आप क्या कमांड यूज करेंगे?
space hyphen T.
बोलिए, कमांड बोलिए।
Ping IP address और स्पेस
IP IP address
पिंग स्पेस आईपी address फिर स्पेस फिर हाइफन टी, ये कमांड यूज करने से क्या होगा, हमें लगातार पता चलेगा कि रिप्लाई आ रहा है कि नहीं आ रहा है।
चलेगा, डिवाइस नंबर है कि नहीं।
देखो अभी भी आ रहा है रिप्लाई, ठीक है, देखिए अभी भी आ रहा है। एक बार और दिखा देता हूँ, ये देखिए आ रहा है रिप्लाई आ रहा है। देखिए डिस्कनेक्ट कर दीजिए, एक बार डिस्कनेक्ट कर दीजिए, फिर से डिस्कनेक्ट कर दीजिए। ये क्या डिस्कनेक्ट किया आपने?
सर ये डीवीआर का निकाल दिया था।
हाँ, ये आपने केबल निकाल दी है ना।
जी।
फिर से देखो एक मिनट, गया रिप्लाई, यहाँ से डिस्कनेक्शन हुआ, ये देखिए लगा दीजिए।
फिर मैं जी सर रिप्लाई तो जी ये सर मैंने लगा दिया।
हाँ, कनेक्टर रस्ट है या ब्रेक हो गया है या लूज है, फिटिंग लूज है, कोई भी फिजिकल कनेक्शन से रिलेटेड इशू होगा ना तो आपको रिप्लाई नहीं आएगा। हाँ, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बता रहा हूँ, उसको आप नोट करें। दो ही कंडीशन में रिटर्न रिप्लाई नहीं मिलता है, दो कंडीशन है जिसमें रिप्लाई नहीं मिलता है। ये मैंने पहली कंडीशन आपको बताई। कौन सी कंडीशन बताई मैंने पहले आपको? फिजिकल कनेक्शन से रिलेटेड कुछ इशू है, मतलब कनेक्शन से रिलेटेड, अभी आपने केबल निकाला, आपने भी निकाला, टेस्ट किया, कनेक्शन से रिलेटेड कुछ भी अगर इशू होगा, फिजिकल कनेक्शन से रिलेटेड, फिजिकल कनेक्शन से रिलेटेड कुछ भी इशू होगा तो रिप्लाई नहीं मिलेगा। दूसरा कंडीशन क्या है रिप्लाई नहीं मिलने के लिए? नहीं मिलेगा। दूसरी क्या वजह है?
वायर कटा हुआ होगा सर।
दूसरी वजह है गलत आईपी एड्रेस। फिजिकल कनेक्शन में आ गया ना, कटा हुआ वायर है तो फिजिकल हो गया ना वो तो, ठीक है, वायर कटी है, रस्टिंग है, जंग है, कनेक्टर लूज है, वो सब फिजिकल में आ गया, ठीक है। या तो आपका फिजिकल कनेक्शन से रिलेटेड कुछ भी इशू है तब आपको रिप्लाई नहीं मिलेगा, या फिर गलत आईपी एड्रेस दिया हुआ है उस डिवाइस को तो आपको रिप्लाई नहीं मिलेगा। लिखिए, if wrong IP address assigned to that device, in that condition you will not get reply. Second condition, physical connection related.
इन दो कंडीशंस में आपको रिप्लाई नहीं मिलेगा।
Sir if wrong IP
Imran वहां से लैन केबल टेस्टर दीजिए ऊपर से। अगर फिजिकल कनेक्शन से रिलेटेड कुछ इशू है तो उसको हम लोग कैसे चेक करेंगे? देखिए केबल टेस्टर का आप यूज़ करें, लैन केबल टेस्टर का, उसके थ्रू आप चेक कर सकते हैं। मैं अभी आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, बाद में आपसे है ना वो क्रिम्पिंग टूल का यूज करके ये कनेक्टर लगाना वो सब सिखाएंगे आपको आगे कि कैसे कनेक्टर लगाना है और उसको जो है ना आगे कनेक्टर लगाकर उसको कैसे पैच कॉर्ड को रेडी करते हैं, ठीक है। कैट 6 केबल लाए हैं सब लोग?
जी सर।
लेकर आया
ठीक है, कनेक्टर है ना अभी आपके पास?
Yes sir.
ठीक है, अभी अगला चैप्टर ये खत्म होने के बाद वही होगा कि किस तरीके से केबल में ये कनेक्टर लगाना है। अच्छा, इसको मैं चेक कर लेता हूँ, आपको बता भी देता हूँ, देखते जाइए इस तरफ, ठीक है।
सर वो वाला लाइन क्या था, if wrong IP sign.
हाँ, अगर गलत आईपी एड्रेस किसी डिवाइस ने लिया हुआ है पहले से, ठीक है, उस कंडीशन में रिप्लाई नहीं मिलेगा रॉन्ग आईपी एड्रेस होने की वजह से। दूसरा कंडीशन क्या है, फिजिकल कनेक्शन अगर प्रॉब्लम है तो भी रिप्लाई नहीं मिलेगा। अच्छा, फिजिकल को इस तरह से चेक करेंगे हम लोग, मैं दोनों ही बात बता देता हूँ फिजिकल चेक कैसे करना है। ये हमने लगा दिया यहाँ पर, और यहाँ पे देखो ये सारे लाइट्स ग्लो होने चाहिए। देखिए एक सिस्टम साइड पे लगी है केबल और एक यहाँ पे लगी है, ठीक है। थोड़ा सा नज़दीक ले लीजिए वहाँ से। हाँ, एक तो कनेक्शन से रिलेटेड इशू है ना, तब आपको रिप्लाई नहीं मिलेगा। अगर कनेक्शन से रिलेटेड इशू है तो यहाँ पे लाइट्स आपके ब्रेक हो जाएंगे। देखिए सारे लाइट्स यहाँ पे ग्लो हो रहे हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8 है ना। ये देखिए, गॉट it. थोड़ा सा इसको भी जूम कर देता हूँ ताकि लाइव वाले भी देख पाए अच्छे से। Got it.
Sir इधर।
इधर वालों को भी दिखा देता हूँ, लाइव वाले देख लिए। ये देखिए, देख पा रहे हैं सभी लोग?
Yes sir.
देखिए, हाँ, ये जो केबल है ना, यहाँ से मैंने सिर्फ यहाँ लगाई है, रहने दीजिए उसे।
Sir ये इंडिकेशन
ये देखिए सारे लाइट्स बराबर से आ रहे हैं ना, 1 2 3 4 5 6 7 8, 1 से 8 तक सारे लाइट बराबर आ रहे हैं,
सभी वायर्स।
जी सर।
ठीक है। मतलब ये हमारा केबल सही है, ठीक है। तो इस तरह से भी हम लोग एक फिजिकल कनेक्शंस को क्रॉस वेरीफाई कर सकते हैं कि हाँ भाई ठीक है, रिप्लाई नहीं आ रहा है तो हमें या तो केबल चेंज करना पड़ेगा। पहले डायरेक्ट केबल चेंज ना करें, कनेक्टर को दूसरा लगा के चेक कर ले, ये है ना रीक्रिम कट करके वापस से दूसरा एक RJ45 लगा के क्रिम मार के चेक कर लो। इसमें मैं सजेस्ट करूँगा ब्रांडेड केबल और ब्रांडेड कनेक्टर ही यूज़ करें, ठीक है, जो कॉपर के होते हैं अच्छे क्वालिटी के। अगर लोकल यूज़ करते हैं तो रस्टिंग वगैरह हो जाती है, है ना, और सिग्नल्स भी प्रॉपरली नहीं चलते हैं। ओके, ये समझ में आया? इसमें कोई दिक्कत किसी को? क्रिम्पिंग में एक बार प्रैक्टिकली हैंड्स ऑन देख लेना आप लोग। अभी फिलहाल इतना समझ लीजिए कि इसको वेरीफाई कैसे करते हैं। वेरीफाई करना आ गया सबको? किसी को कोई सवाल पूछना है इसमें? और अगर गलत आईपी एड्रेस होगा तो उसको कैसे वेरीफाई करेंगे? गलत आईपी एड्रेस को कैसे वेरीफाई करेंगे? जैसे अगर मान लीजिए इसने सिस्टम ने आईपी लिया है 192.168.1.1 1.2 ऐसा आईपी लिया, तो उसको वेरीफाई कैसे करेंगे? उसके लिए कमांड है आईपी कॉन्फ़िग। फिर आईपी कॉन्फ़िग की बात आ गई है यहाँ पर, फिर आईपी कॉन्फ़िग यहाँ पर रन करना है हमें, IP config, IP config, ये इस रेंज का है ही नहीं है, ऐसा हमें पता चलेगा। क्या शो कर रहा है? 192.168.100.2 गेटवे शो कर रहा है। और मान लीजिए सिस्टम का आईपी होता 192.168.1.1, तो ये मैच कर रहा है क्या इससे?
नहीं।
नहीं कर रहा है। ऐसे हम लोग पर्सनली देख के चेक करके फाइंड आउट करेंगे। समझ आई बात? चलिए अभी मैं एक क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर देना। हाँ ठीक है, सही आंसर देंगे इस बार, गलत नहीं देना है किसी को आंसर। मान लीजिए ये वाला जो सिस्टम था, कोई भी सिस्टम, चाहे ये हो चाहे इधर वाला सिस्टम हो उधर वाला, कोई भी सिस्टम हो, मान लीजिए उसका बाय डिफॉल्ट आईपी है 128.1.1.3, 128.1.1.3, ठीक है। और हमारा जो गेटवे है उसका रेंज है 192.168.100.2, तो वो सही है उस डिवाइस का आईपी या गलत है?
रॉन्ग है सर, रॉन्ग है
रॉन्ग है। कितने लोग बोल रहे हैं रॉन्ग है?
गलत है सर।
रॉन्ग है ना आईपी, ठीक है। कितने लोग बोल रहे हैं रॉन्ग है? चलिए राइज your hand, जितने लोग बोल रहे हैं गलत है, और जितने लोग बोल रहे हैं सही है वो अपना हाथ नीचे कर दें। सही है तो नीचे क्यों कर रहे हो हाथ?
क्या रॉन्ग है सर? हमें एक साथ दो
ठीक है, ये आईपी एकदम सही है, ठीक है, नहीं है, गलत है। तो आपको क्या ज़रूरत है? चेंज करने की ज़रूरत है। आईपी एड्रेस गलत है इसलिए चेंज करने की ज़रूरत है। अब क्या रेंज देंगे आप बताइए? ये नए डिवाइस को क्या आईपी देंगे?
Point hundred.
192.168.100.3 देंगे।
3 4 5 6 जो भी 1 क्या देंगे?
देख देख रिकॉर्ड
192.168.100.3 4 5 चेक कर लेंगे और वो रेंज असाइन कर लेंगे। अब समझ आया अच्छे से? चलिए ठीक है, अब इसका आपको करना है प्रैक्टिकल। प्रैक्टिकल में हम लोग दो सिस्टम लगाएंगे, एक इधर एक इधर, आधे लोग यहाँ बैठेंगे आधे लोग वहाँ बैठेंगे। और क्या करना है प्रैक्टिकल में, नोट कर लीजिए, लिख लीजिए किस चीज़ का भी प्रैक्टिकल करना है आपको। सबसे पहला काम आप आईपी कॉन्फिग के through gateway address find out करेंगे। दूसरा काम आप अपने सिस्टम को एक आईपी एड्रेस देंगे। उसके बाद में आप पिंग टेस्ट करेंगे, कंटिन्यूटी वाला, केबल ब्रेक है नहीं है, कैसे हम लोग ने चेक करना है, ठीक है। अच्छा, आईपी एड्रेस देने से पहले IP config sorry I ping command करके चेक भी कर लेना कि आईपी जो दे रहे हैं वो अवेलेबल है कि नहीं है, ठीक है। कहने का मतलब है आईपी कॉन्फिग और पिंग का प्रैक्टिकल करना है। मैं फिर से बता देता हूं, सबसे पहले आईपी कॉन्फिग कमांड से आप पता लगाएंगे गेटवे का रेंज। उसके बाद में आप क्या करेंगे, सिस्टम को आईपी असाइन करेंगे अपने कोई भी, मैं आपको रेंज दे देता हूँ, सीरियल दे देता हूँ, उस हिसाब से आप असाइन करेंगे, ठीक है। सबको करना, इधर वाले ये सिस्टम पर करेंगे, इधर वाले वो सिस्टम पे करेंगे। तो आप आईपी एड्रेस असाइन करेंगे, ठीक है। असाइन करने से पहले हम लोग क्या करते हैं, हमेशा पिंग करके चेक करते हैं कि अवेलेबल है कि नहीं। तो एक पिंग वाला प्रैक्टिकल करना है। जब असाइन हो जाएगी, ठीक है, फिर वापस पिंग करके देख लो रिप्लाई आ रहा है नहीं आ रहा है, जो नया आईपी आपने दिया है, ठीक है। रिप्लाई आ रहा है, अच्छी बात है, वेल एंड गुड, आपने सही किया है, आपका प्रैक्टिकल सही रहा। फिर एक पिंग space IP address -t डाल के जो करते हैं हम लोग कंटिन्यूटी वाला, वो करके देखेंगे।
Continue.
उसमें अपने केबल निकाल के देख लेना, ठीक है। केबल निकालने पे क्या होना चाहिए, कनेक्ट डिस्कनेक्शन का, हाँ time out, request time out, disconnection का सिग्नल मिलेगा, ठीक है।
Time out.
केबल लगाने पे फिर कनेक्शन का सिग्नल मिलेगा। ऐसे करके आपको वेरीफाई करना है। Got it. चलिए ये प्रैक्टिकल अब आपने शुरू करना है। आप लोग थोड़ा सा चेयर अरेंजमेंट कर लीजिए, आधे लोग यहाँ बैठ जाइए, आधे लोग वहाँ बैठ जाइए। यहाँ पे दो सिस्टम लगे हुए हैं, ठीक है। कुछ लोग ये सिस्टम पर अपना प्रैक्टिस करेंगे, कुछ लोग ये सिस्टम पर अपना प्रैक्टिस करेंगे।